आटी आई में खुलासा होने के बाद नगरपईशित हमिरपुर के अधिकारियों पर पुलिस थाना हमिरपुर में ब्रस्टाचार दोखादड़ी के अरूप में केस दर्ज हो गया है। उने दो मुकदमी दर्स करवाएं हैं लगातार दोखादड़ी के अरूप में तीन मुकदमी दर्स होने के बाद नगरपईशित हमिरपुर के अधिकारियों पूरव अधिकारियों की मश्किलें बढ़ गई हैं। नगरपईशित के संबंदित अधिकारियों को के बार लिखित पूमाखिक रूप से अवगत करवाया लेकिन हर बार उने मामले का शिगर निप्टारा करने की आशवाशन दिया जाता रहा। काफिस में जब कोई कारवाही नगरपईशित के अधिकारियों द्वारा अमल में नहीं लाई गई तो संबंदित मामले की शिकायत निदेशक शहरी विकास विवाग शिमला से की गई। नगरपईशित पे जो फायर हुई है ये 2008 में एक समदेख भवन बना था बार नमबर 10 में हमिर्पुर में उसमें जब आटियाई शिकायत करता ने ली तो उसमें बहुत सारी डिफ्रेंसिस जो आटियाई में दियेगे वो कुछ और थे और जो एक्चुल वहाँ पे वो उसके बार हम वो हमने कोर्ट के माध्यम से कोर्ट में एक अप्लिकेशन मूव की जिसमें MC के खलाफ और उनके अधिखारियों के खलाफ 420, 467, 120B, 34 IPC में और 132 PC Act में मुकर्मा दर्ज हुआ है और जिसमें पुलिस द्वार अबाफ यार कर ली गई और फर्दर इन रिफ्र पुलिस करें। उदर अत्रीक्त पुलिस अधिक्षिक हमिरपुर बलवीर सिंग का कहना है कि नियाले के अधिकारी द्वारा गलत रिपोर्ट दी जा रही थी जिसके चलते मामले का निप्टारा ना हो सका इसके उपरान संबंदित मामलों की शिकायत पुलिस विभाग में की गई लेकिन पुलिस द्वारा भी जब कोई कारवाही अमल में नहीं लाई गई तो संबंदित मामले में कारवाही करने की शिकायत करता ने नियाले की शरनली और नियाले में अरोपियों के विरुद मामला करने के लिए आवेदन किया जिस पर मुख्य दंड अधिकारी हमिरपुर्णी नगर परिशक के अधिकारी पर पूरब कार्यकारी अधिकारी के खिलाब रस्टचार और धोखा दड़ी के अरोप में विविन धाराओं में मामला दर्स किया है इसमें नियाला की तरफ से एक लेटर रहा था इसमें केस इस्टर करने के लिए कहा गया है तो इसमें शिकायत ही थी कि जो नगर परशद हमें पूरा है उसके द्वारा जो पीछे कोई ती ती चार साल पहले काम करवाए गया है इसमें डर्ष कर लिया गया और इसमें अन्य क्या जाएगा। इसमें बताया सकता है कि आरोब कितने सही है कितने गालता है